Hello Friends, मैं हूं सबीर और आप देख रहे हैं KNOWLEDGE FACTORY YouTube channel. दोस्तों, अगर आप अपने घर में एक desktop computer यूज़ करते हैं तो आज का वीडियो आपको ज़रूर देखना चाहिए। ये बात तो आप जानते ही हैं कि एक desktop computer को चलाने के लिए एक यूपीएस चाहिए और एक desktop computer का यूपीएस एक से दो साल ही चलता है और फिर उसके अंदर का जो बैटरी होता है वो ख़राब हो जाता है, फिर आपको बैकअप नहीं मिल पाता। मतलब बिजली गया तो कंप्यूटर धड़ाम से ऑफ हो जाता है। इससे क्या होता है, इससे आपका हार्ड डिस्क ख़राब हो सकता है, आपका जो विंडोज़ है वो करप्ट हो सकता है। तो अगर आप मार्केट में जाएंगे एक यूपीएस के बैटरी चेंज करने के लिए तो आपको लगभग बारह सौ रुपये तक खर्च करना पड़ सकता है, जबकि एक यूपीएस का बैटरी सिर्फ पाँच सौ से छः सौ रुपये, लगभग सात सौ रुपये के अंदर आपको मिल जाएगा। तो आज के वीडियो में हम सीखने वाले हैं एक desktop computer के यूपीएस का जो बैटरी होता है उसे आप अपने घर में खुद कैसे चेंज कर सकते हैं। तो दोस्तों, वीडियो शुरू करने से पहले मैं आपको कहना चाहूँगा, ये जो कंप्यूटर का यूपीएस है 220 से 230 तक का एसी करंट तैयार करता है। तो अगर आप कंफर्टेबल नहीं हैं तो आप ये घर में मत कीजिए, क्योंकि इससे आपको सीरियस इंजरी भी हो सकता है, आपको शॉक भी लग सकता है। और अगर आप कंफर्टेबल हैं तो आप ये घर में ज़रूर कर सकते हैं। तो चलिए अब देख लेते हैं कैसे इसको खोलना है। सबसे पहले तो मैं आपको कहना चाहूँगा, आप ये जो पावर केबल है यूपीएस का, इसे आप प्लग से खोल लीजिए। फिर आप श्योर हो जाइए कि आपका ये जो पावर स्विच है ये ऑफ है, ठीक है। यूपीएस के पावर स्विच को पहले ऑफ कर लीजिए। ऑफ करने के बाद आप अगर इसे इस तरह से पीछे घुमाएंगे तो देखिए आपको यहाँ पर चार छोटे-छोटे होल मिल रहा है। तो इस होल में ऑफ कोर्स स्क्रू वगैरह लगा हुआ है। तो हम सबसे पहले स्क्रू ड्राइवर से इस सारे स्क्रू को खोल लेंगे। हर यूपीएस का लगभग सेम प्रोसेस होता है, तो इसलिए आप घबराइए मत। अगर आपके पास ये मॉडल नहीं है, दूसरा कोई मॉडल है, फिर भी चलेगा। हर यूपीएस का लगभग चीज़ सेम ही होता है। तो चारों स्क्रू खोलने के बाद आप इसे इस तरह से सीधा कर लीजिए। तो आप देख सकते हैं आपका जो स्क्रू है वो इस तरह से खुल जाएगा, ठीक है। तो अब आप इसको इस तरह से ऊपर की तरफ खींचिए। खींचने के बाद आप इसे इस तरह से अगर कर देंगे ठीक है, तो आप देख सकते हैं यहाँ पर आपको दो बैटरी के पोल दिख रहे हैं। यहाँ पर ये प्लस है और ये माइनस है, और ये जो हमारा दिख रहा है यही है हमारा बैटरी। तो सबसे पहले आपको बैटरी के पोल को निकालना होगा, तो इसलिए आप यहाँ से इसको खींचकर इस तरह से निकाल लीजिए और फिर काले वाले को जो माइनस है उसे भी इस तरह से आप निकाल लीजिए। फिर ये जो डब्बा है इसे आप इस तरह से साइड में रख दीजिए, ठीक है। और फिर आप बैटरी को इस तरह से ऊपर की तरफ खींचेंगे तो बैटरी आपका निकल जाएगा। ओके, तो जैसे कि आप देख सकते हैं ये बैटरी ख़राब है, तो इसलिए मैं आपको इसका वोल्टेज एक बार चेक करवा के दिखा देता हूँ। तो अगर मैं आपको इस बैटरी के वोल्टेज दिखाऊं तो ये मेरे पास एक मीटर है, मैं यहाँ पर इसको 20 वोल्ट पर रख रहा हूँ, ठीक है। और, और मैं इसको बैटरी के प्लस में से प्लस में और इसको माइनस में लगा रहा हूँ। तो आप देख सकते हैं सिर्फ 2.59 वोल्ट ही निकल रहा है, ठीक है, सिर्फ 2.59 वोल्ट। तो इससे हमें पता लग रहा है कि बैटरी ऑफ कोर्स ख़राब हो चुका है। तो अब हमें बैटरी को चेंज करना पड़ेगा। तो जैसे कि आप देख सकते हैं मेरे पास ये जो बैटरी है, ये वाला बैटरी मैंने नया ख़रीदा है, ठीक है। ये आपका लुमिनस का बैटरी है, आप चाहे तो इसे भी ख़रीद सकते हैं। तो ये मेरा नया बैटरी ख़रीदा है। तो अगर मैं आपको इस नए बैटरी का वोल्ट दिखाऊं तो आप देखिए इसमें से कितना वोल्ट निकल रहा है। देखिए ये मैंने माइनस पे लगाया और ये प्लस पे लगाया, तो अब देखिए यहाँ पर करीब 12.9898 वोल्ट निकल रहा है। और जब इसमें लगा रहा हूँ तो इसमें आप देख सकते हैं सिर्फ 2.59 वोल्ट ही निकल रहा है, लेकिन इसमें 12.98 वोल्ट निकल रहा है। मतलब ये बैटरी ख़राब हो चुका है, इसका अब कोई काम नहीं, ठीक है। तो अब हमें क्या करना होगा, इस बैटरी को यहाँ पर लगाना होगा। तो खोलने का प्रोसेस जैसा है, बैटरी लगाने का भी सेम प्रोसेस है, लेकिन उससे पहले अगर आपके यूपीएस के अंदर थोड़ा बहुत कचरा है तो आप उसे साफ़ कर लीजिए। तो इसके लिए आपको एक इस तरह के ब्रश चाहिए, या फिर आप कुछ भी घर में हो तो उसे साफ़ कर सकते हैं। जैसे कि यहाँ पर मुझे थोड़ा-थोड़ा कचरा दिख रहा है तो मैं इसे यहाँ से इस तरह से साफ़ कर रहा हूँ, ठीक है। आप भी चाहे तो इस तरह से यूपीएस के अंदर जितने भी कचरा लगा हुआ है उसे आप साफ़ कर सकते हैं।
तो इस तरह से कचरा साफ हो जाने के बाद आप सिंपल बैटरी जिस तरह से लगा हुआ था आप उसी तरह से यहाँ पर बैटरी को बिठा दीजिए पहले। तो मैं यहाँ पर इसको इस तरह से बिठा रहा हूँ, ठीक है। बिठाने के बाद आप देख सकते हैं बैटरी पूरा तरह से सेट हो गया है। तो अब मुझे ये जो ब्लैक वायर है वो माइनस में और ये जो प्लस वायर है मतलब रेड वायर, इसे हमें प्लस में लगाना पड़ेगा। तो सबसे पहले मैं ब्लैक वाले को लगा लेता हूँ, ठीक है। तो यहाँ पर आप थोड़ा मुश्किल हो रहा है आपको दिखाने में, तो पहले मैं ये जो ब्लैक वाला है इसे मैं ब्लैक में डाल रहा हूँ। ये मैंने डाल दिया। और अब जो ये रेड वाला है, रेड को भी मैं रेड में डालने वाला हूँ। तो इस तरह से लगाने के बाद आप देख सकते हैं इसका ढक्कन थोड़ा टाइट हो रहा है, तो आपको शायद दिखने में गलती होगी। यहाँ पर देखिए रेड पे प्लस, यहाँ पर रेड का मार्क दिया हुआ है, मतलब ये प्लस है, इसको इसमें लगा दिया। और यहाँ पर जो ब्लैक कलर का मार्क है, मतलब ये ब्लैक वायर को मैंने ब्लैक से लगा दिया। तो रेड को रेड से और ब्लैक को ब्लैक से लगाने के बाद आप इस तरह से ढक्कन को सेट कर लीजिए, ठीक है। तो ये मेरा सेट हो गया। अब इसको धीरे से पकड़कर फिर से उल्टा कर लीजिए, ठीक है। अब आपका जो चारों नाट आपने निकाला था, यहाँ पर तीन है, एक नीचे गिर गया है, तो मैं उसे पहले उठा लेता हूँ, ठीक है। तो ये हमारे पास चारों <coughs> स्क्रू आ गया है। तो अब इसे आप इस तरह से इस चारों होल में डाल दीजिए, ठीक है, चारों होल में डाल दीजिए और फिर स्क्रू ड्राइवर से आप इसको टाइट कर दीजिए। पूरे तरीके से टाइट होने के बाद आप यूपीएस को फिर से सीधा कर लीजिए और यूपीएस के पावर बटन को ऑन कीजिए। इस तरह से पावर बटन को ऑन कीजिए। तो आप देख सकते हैं आपका यूपीएस फिर से ठीक हो चुका है। तो दोस्तों इसी तरह से बड़े ही आसानी से आप अपने यूपीएस के बैटरी को चेंज कर सकते हैं अपने घर में ही। सिर्फ आपको थोड़ा स्मार्ट होना पड़ेगा इसके लिए। तो आशा करता हूँ ये वीडियो आपको पसंद आया होगा। अगर पसंद आए तो वीडियो को एक लाइक कीजिए और इस वीडियो को शेयर कीजिए ताकि दूसरों को भी देखने का मौका मिले। तो आज के लिए बस इतना ही दोस्तों, मिलते हैं अगले वीडियो में। Take care, bye bye.